समस्कार दोस्तों मैं हूँ गोरग और आप देख रहे हैं मार्केट रिपोर्ट आईए बात करते हैं कॉपर की कॉपर में हमने एक पिछले कई दिनों में देखा है कि कॉपर में एक लगातार एक नया हाई बनता चला जा रहा है और कहीं पर भी इसमें कोई रुकावट देखने को नहीं मिल रही है देखें पहले मैं आपको सबसे पहले बताना चाहता हूँ कि मैंने कुछ दिनों पहले बताया था कॉपर में एक तब कॉपर 455 के आसपास चल रहा था अगर आपने मेरे वीडियो देखा होगा यूट्यूब पे सारे मेरे वीडियो देख रहते हैं मैं ना कोई मतलब ऐसा कुछ नहीं है कि कभी मेरी कॉल अगर फेल हो जा तो मैं डेलीट कर देता हूँ उसे कॉल एक अलग चीज है, ट्रेंड एक अलग चीज है, इंट्राड ए अलग चीज है आप एक शौट टम सिनेरियो लेके चल रहे हैं, वो एक अलग चीज है आप ट्रेड किस तरीके से कर रहे हैं, स्टॉप लोस के थुरू कर रहे हैं आप अपनी पोजिशन को एक्सेंट करके चल रहे हैं देखिए बहुत सारी चीज़ें आप trade कैसे कर रहे हैं और मेरा इस वीडियो को कैसे आप देख रहे है और वीडियो को लेकर मैं trend बता रहा हूँ या कोई call दे रहा हूँ, सारी चीज़े अलग है तो मैं आपको बता रहा हूँ कि मैंने कुछ दिनों पहले copper में एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने आपको बताया था तब 455 के आसपास ये current price इसका trade कर दा था तब मैंने आपको बताया था कि इसमें एक expected target price है जो आने वाले कुछ दिनों में देखने को मिल सकता है वो 480 रुपय का है 480 इसने break कर दिया है 488 के around का कल इसने एक high लगाया और वहां से इसमें एक थोड़ा सा हमने बहुती एक हलकी सी एक selling होती भी जरूर देखी है देखिए copper जो है वो daily एक नया high लगा रहा है इसमें एक indication है RSI मैंने अपने कुछ वीडियो में बताया भी है कि RSI कभी भी एक अकेला indicator ऐसा नहीं है जो बहुती strongly आपको ये बता सके है कि आपको खरीदना या भेशना है RSI जब fail होता है तो वो इस तरीके से fail होता है कि आप अगर 80-85 पर RSI है तब भी आप sell कर रहे हैं तो भी आपकी position कितने बड़े loss में आ सकती है आप भी नहीं बता सकते हैं पर उसके साथ साथ आपको कुछ और studies भी देखनी पड़ती हैं जो आपको ये indicate करें कि RSI के साथ साथ क्या market में क्या trend बन रहा है जो आपको फायदा करवा सकता है ठीक है अभी हम वापस बात करते हैं copper की copper में जो एक bind चल रही थी RSI इसका अब से नहीं कुछ टाइम पहले से ही काफी ज़्यादा ऊपर में overbought condition में चल रहा था तो हमें weight था एक break लगने का break इस पर लगा है अभी मैं आपको बताता हूं कि 487 का आप stop loss लेके इसमें आप selling की position जो है वो बना के चल सकते हैं ठीक है यह मैं बात कर रहा हूं आपके लिए purely intradate rate के हिसाब से थोड़ा सा हम नीचे आएंगे 480 का level अगर यह break करता है तो हम 473 के आसपास इसमें एक target price देख सकते हैं 473 के around यहां तक का level हम देख सकते हैं इस area में कुछ इसमें एक support बनता हमें देखने को मिल सकता है बहुत ही ज्यादा ऊपर है यह copper तो 487 का आप stop loss आप मान के चलिए 487 का आप stop loss दिहान करके चलिए यह आप ऊपर की side में break होता हुआ बहुत मुश्किल लग रहा है और इसे आप stop loss मान के आप current price पे जहां भी आज आप selling की position आप बना के market में आप अपने आपको रख सकते हैं market जैसे यह से नीचे आएगा stop loss उसी तरीके से revise करना होगा जो levels हमें देखे मैंने आपको बताया 480 अगर यह break करता है तो 473,74 के आसपास हमें target price इसका यह हो सकता है आज मिले वैसे chances यह है कि जिस तरीके से उपर गया है इतना इसमें एक retracement नीचे की side में जरूर आना चाहिए जो हमें देखने को मिल सकता है शायद आज ही देखने को मिल जाएगा अगर 480 यह break कर देता है 487 का आपने stop loss बना के चलना है 484 इसका current price है जो इसमें जो movement आनी थी वो एक rally जो थी उस पे एक break लगा है य देखे मैं आपको बताता हूँ जो मैंने इस पर पिछला वीडियो बनाया था तो मैंने यहां पर बनाया था जब इसने यह वाला breakout दिया था यहां पर मैंने आपको बताया था कि इसमें एक expected level है 480 का जो हमें देखने को मिल सकता है तो वो इसने touch कर दिया है इसके ऊपर यह अगर और ज़्यादा sustain करेगा मतलब जैसा intraday में तो यह ज़रूर दिखा देगा यह वाले level जो मैं आपको बता रहा हूँ profitable पर इसके ऊपर अगर यह sustain करके रखता है तो इसमें आने वाले time में और ज़्यादा तेजी हमें देखने को मिल सकती है पर फिलहाल ऐसा भी लग है कि अभी कुछ time तक इसमें एक consolidation का phase चलेगा उसका reason ही है कि crude oil, silver इसमें थोड़ा सा हमें एक downside जैसे indication मिलते जा रहे हैं और जिसका असर हमें copper पे भी देखने को मिल सकता है ठीक है यह देखिए यह जो था मैं ख्याल से क्या तारीख हुई उस दिन date तो मुझे भी ध्यान नहीं है जो भी यह date बनेगी यहां भी कुछ mention होके नहीं आ रहा है यह 15 जून है यहां से जुलाई शुरू है खर जो भी होगी तो इतने time में इसने यह level achieve कर लिया है और यहां पर फिर इसमें एक break लगता हुआ नजर आ रहा है और market जो है यहां से न 260 यह नीचे की side break करेगा उससे पहले reversal नहीं दिख रहा है तो यह है मेरा copper पे आपके लिए एक suggestion जिसे आप मान के चल सकते हैं और market में आप उस तरीके से trade कर सकते हैं थोड़ा हम daily charts पे भी इसकी नजर रखते हैं daily charts पे देखिए अगर आप देखेंगे तो अब यह हम daily charts पे देख सकते हैं कि इसमें एक जो candle है वो dozy candle type का एक formation बन रही है उसमें बिल्कुल exact वैसा तो नहीं है थोड़ी सी बहुत एक small इसका body part है पर यह indication यह भी है कि market में यहां से हम एक reversal देख सकते हैं तो वो reversal जैसे से confirm होगा हमारी position जो है वो selling की तरफ बनती चल जाएगी और फिलाल इसमें एक जो trend है वो उपर की side जो था उस पर एक break लगता हुआ हमें बहुत easily दिख रहा है अभी इसमें आप एक चीज़ नोट करेंगे कि जब से यह lockdown वाला एक coronavirus का जो एक scenario बना था market में correction आया उससे double इसमें buying देखने को मिली है ठीक है जो correction का level था व buying जो है वो मैं बात करों यहां से तो यहां तक की एक buying बन गई है तो यह देखिए मैं यह चीज़ आपको इसलिए भी बता रहा हूं कि जितना भी financial market है वहां पर कोई news का impact क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना और market उसे किस तरीके से react करेगा यह मेरा कहने का यह मतलब है कि coronavirus pandemic की वज़े से यह जो एक selling आई थी वो सिर्फ एक एक मतलब आप यह समझ लीजिए एक बहाना था एक excuse था market का market को गिराने के लिए इसके अलाबा कुछ नहीं आज भी वोई traders है market में condition जो है वो एक pandemic को लेकर बहुत ही ज़्यादा worse scenario में आज की date में अगर मैं इंडिया में बात करूँ तो हम जब यह downtrend शुरू हुआ था तब हमारे 1000 cases थे पूरे इंडिया में आज की date में हम 8 लाग के पास पहुच गया है तो और जो प्राइस है वो copper का वो इतना ज़्यादा बढ़ चुका है यह मैं सिर्फ copper की बात नहीं कर रहा है gold भी silver भी crude oil भी यह अपने उन लेवल से अगर मैं इंडिया की बात करूँ तो उन लेवल से उपर ही है आज की rate में सिर्फ crude oil वो है जो लगभग उसी लेवल पे हम समझ सकते है 3000 के लेवल पे है पर जो बाकी जो commodities है जितनी भी है वो उन लेवल से उपर ही है market में crash जैसा अगर कभी भी कोई crash आता है तो व America में यह हो गया पूरे world में यह हो गया इंडिया में यह हो गया economy ऐसी हो गई कुछ नहीं होता सिर्फ एक example set किया जाता है आपके लिए जो एक मंदी का दोर आना होता है जिसे यह भी देखा जाता है कि 10 साल में लगबग एक बार ऐसी मंदी आती ही आती है pandemic ना आता तो यह कोई और example लेकर आपके सामने एक news में flash करना शुरू कर देते कि यह एक news है जो flash हुई है और इस वज़े से market ने अपना जो सारा का सारा एक समी क करने वह इस तरीके का बना लिया है कि market में एक selling की condition आ गई है आप एक चीज़ सोची जो चीज़ 440 रुपए की थी वह 340 की मिलने शुरू हो गई और आज की date में उसका price 880 है वह sorry 480 है तो यहां से इने कितना बड़ा एक jump मिला है और एक चीज़ और मैं आपको बताता यह market में यहां पर जो लो लगा था तब तक वो काफी recover कर चुका था उसके बाद इतना recover कर गया था तो इससे भी ज्यादा नीचे का लो लगा था यह मैं आपको इसलिए बतारू कि जो recovery है वो और भी नीचे से आई है तो कितना बड़ा उन्होंने अपने लिए एक profit generate किया ह हम तो सिर्फ उसी चीज़ में रहते हैं हम breakout level देखते रहेंगे charts देखते रहेंगे तो यह था मेरा copper पर आज का वीडियो वीडियो अच्छा लगए तो like करें share करें बने रहें मेरे साथ देखते रहें market report धन्यवाद